नमस्कार दोस्तों मैं जया पांडे आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल जया पांडे 111 पर या फिर आपके धर का mobile में कुछ problem है या आपके office के computer में कुछ problem है वो घर बैठे आप उसको solve कर सकते हैं यह इतना important software reference और वह भी 3 में है कोई भी paid version नहीं है आप चाहे तो उसका paid version भी ले सकते हैं अगर paid version लेंगे तो आपको थोड़ा सा ज्यादा अच्छा features में जाएगा आपको paid version खरिबना पड़ेगा तो आप एक बार उस software को जरूर देख लें बहुत ही आसाना और बहुत ही simple इस software ने कर दिया है यह काम आपको मैं आगे बताऊंगा कि किस तरह सी इसका यूज करना है और कैसे है तो friends वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप से एक request करनेगा क कि आगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए साथ ही साथ दोल आइकन को प्रेस करिए जिससे कि हमारे आगे आनुली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और अगर आपको वीडियो अच्छी लेगे तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भ सबसे पहले यहां पर गूगल ओपन कर लेना होगा और गूगल में सेर्च करना होगा अन्य वीवर फीक है इंटर कर दीजिए और प्रेना इससाइट आपको सामने ओपन हो जाएगा अगर आप इसको अपने मोबाल में इंस्टाल करना चाहते हैं तो आप सीधा प्लेश्ट तो फ्रेंट सबसे पहले मैं आपको इसकी उप्लियोगीता डिखाता हूँ कि मतलत इसका उप्लियोग क्या है उसके बाद मैं आपको इस डेफ साइट पर लाँँगा और आज बारे में बताऊँगा कि इसमें क्या-क्या benefit क्या-क्या ओवगेर सब दे रहे हैं यहां पर सब तो friends जब तक यह download हो रहा है अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो friends प्लीज सब्सक्राइब कर लिजी चैनल को क्योंकि मैं आपको हर हफ्ते कुछ न कुछ ऐसे अच्छे जानकारी दूंगा जो कि आपके लिए बहुत ही व्योगी होगा तब यहां पर देखिए फाइल डाउंडोड हो चुका है अब इसको यहां पर क्लिक करके चलते हैं इसके फोल्डर में और यहां पर देखिए यह हो चुका है इसको डबल क्लिक करके इंस्टाल करना है यह कर दीजिए यह देखिए यह आ चुका है अब यहां पर इंस्टाल मा अब यहां पर यह देखिए इसका icon आ चुका है और in join now इस पर click करेंगे यहां पर इसको हटा देते हैं join the user experience improvement program यहां पर इसको click कर देते हैं क्योंकि फाल तुम्हें extra time लग जाएगा हमें यहां पर देखिए installation successful हुआ है अब यहां पर देखिए इसको आप देख लीजिए इसको आप देना चाहते हैं तो आपको इतनी सारी features मिलेंगे यहां पर मैं आपको यह दिखा देता हूं कि इसमें क्या-क्या features वह ले रहा हैं high speed सबसे पहले मिलेगा यह देखिए zero वाला है याने कि free है हमें free पहले यूज करना है इसके बाद आप देखेंगे कि क्या है आपको अगर अच्छा लगता है तो आप यहां पर बहुत ही अच्छा है हर जगा काम आने वाला है यहां पर देखिए इसकी speed जो है आपको high मिले करना हूं पहले इसके बारें समझ लेते हैं और यहां पर 10 डिवाइस आप मैनेज कर सकते हैं बिजनेस हावर में आप इनको support मतलब कोई problem हो रहा है कि आप इनसे बिजनेस हावर में पुरन support मान सकते हैं और वहीं अगर आप 10 version खरीदेंगे तो आपको 24 7 365 support मिलेगा ठीक है अगर आपको इनका अच्छा लगता है service आप paid version भी यूज कर सकते हैं तो आपको इनका अच्छा लगता है service आप paid version भी यूज कर सकते हैं यहाँ पर create account करना होगा create कर लेता हूँ यहाँ पर नाम दे देंगे यहाँ पर आप एक valid email id दे दीजिएगा ठीक है यहाँ पर देभी मैंने sign in करके रखा हुआ है और यहाँ पर send verification code इस पर click कर दीजिएगा यहाँ पर आपको एक code मिल जाएगा यहाँ आगे है हमारा verification code इस पर click करतीजिए यह 6704 यह हमारा code है यहाँ पर enter कर देंगे 6704 ठीक है और यहां पर आप एक password सेलेक्ट कर लीजिए ठीक है और यहां पर next पर click कर दीजिए ठीक है यह हो चुका है आपका account ready ठीक है अब यहां पर free version आप use करेंगे ठीक है यह देखिए free है अप create करने के आपको कोई जरूरत नहीं है सबसे पहले आप चलिए आप इस software में आ जाईए इस software में आने के बाद आप यहां से login कर सकते हैं login करना है तो login कर लीजिए नहीं तो direct देखिए अपने partner का आप यहां पर control ID मांग रहा है तो आप उसको दे सकते हैं file transfer अगरा सब कुछ कर सकते हैं यहां पर मैं यहां पर आपको mobile version में बताता हूँ तो चलिए मैं सब कुछ इसको minimize कर देता हूँ तो friends मैंने यहां पर अपने mobile वर्दी इसकी ID वगरा सबसेट करके रख लिया है अब यहां पर मैंने इसको देखिए open कर लिया है अब यहां पर यह देखिए आपको यहां पर इसका device ID paste करना होगा आपने mobile में यहां पर 926750752 connect पर click कर दीजिए input security code यहां पर security code add करेंगे 3d3m5nd और connect पर click कर देंगे अब यहां पर देखिए कुछ इस तरह से mobile में आपके दिखा रहा है कुछ access वगराद देख रहे हैं कैसे कैसे इसका काम होने वाला है यह भी की सब कुछ बता रहा है आपको यहां पर इसको tweet कर दीजिए और यहां पर आप देख रहे होंगे अब आप मेरे mobile में देख रहे होंगे मेरे यहां का जो desktop का यह है यह आप मेरे mobile पर देख रहे होंगे यह देखिए अगर आप यहां पर देखेंगे यह हमारा mouse है माउस एक्टिव हो चुका है आप ध्यान से देखिए यह देखिए देखिए मैं अपने mobile पर जो भी क्लिक कर रहा हूं वह देखिए यह देख रहे हैं आसानी से आप mobile पर इसको अगर नहीं maximize करना है किलिक कर दीजिए यह देखिए यह maximize हो गया हमारा सब्सेंबर कर रहे हैं यहां पर देखिए हमारा जोभी है पूरा सा अगर मेट आपका स्लो रहेगा इसमे फोरा सा दिक्रत आएगा आप यहां सी को हटाते है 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 यह देखिए यहां माउस पे किलिक करने वाद आप इसके पार्टनर सो अगरा देखिए यहाँ पर जैसे जैसे मैं अपने मॉबाईल में कर रहा हूं यहाँ पर दिखें ऑन फिन से कर सकते हैं यहां से ऐत違ू मैं आपने ओletterियो नहें देहों करना चाहता हूं एक अधिकर यह हमारा open हो गया दो बार मैंने क्लिक कर दिया था इस तरह से आप अपने धाल बैठे मोबाइल से ही अपना जो भी कम्पीटर हो गया है इसको सब को इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं देखिए देखरें है जो भी है थोड़ा आराम से करें कि मैं वीडियो बना रहा हूं इस वज़े पर ज्यादा जल्दी में हूँ वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करना चाहता हूं यह देखिए यहाँ पर लाके इसको मिनिमाई अगर करना है आपको क्या करना है आपको क्या कर सकते हैं इसको मैक्सिमाइज करके देखते हैं यह देखिए मैक्सिमाइज हो गया आपको क्या करना है आप सब कर सकते हैं यहाँ पर देखिए स्टार्ट पर चलते हैं यहाँ पर देखिए को रोटाना के पास जो हमारा विल्डो होता है लेट ख्लीक, राइट क्लीक आपके हाथ ने ल out uniUNG पर तो पने किने जाएगी गया एप सब्छे किसे हाथ के बाइदा है आप कहीं दिया हूं बाहर उन्य आप नेया सब्चे सब्छाला हों, और हमों और हम्यों कर सुइनर nehmen जरू अपने mobile और उसमें रखिए यहां पर देखिए मैं YouTube को open करना चाहता हूं तो देखिए मैं इस फिल ले जाओंगा और यहां पर क्लिक कर दूँगा देखते हैं क्या open होता है यहां पर आप कुछ भी कर सकते हैं अगर आप क्या mobile या computer घर खराब हो चुका है या फिर किसी तरह का setting कुछ गरबर हो चुका है अगर आपको setting के बारे ममालों है और घर वालों नहीं पता है ताप उसकी setting आप अपने mobile दोरा अच्छे से कर सकते हैं तस आपको कह करना होगा कि आपके अपने घर के mobile या फिर office के mobile आप जो भी आप जिसको भी करना चाहते हैं उसमें भी ये software इंस्टाल करवा लेजिएगा सेम इसी तरह से आप उसका id ले लीजिएगा घर बैठे चाहे आप अपने काम को पूरा कर सकते हैं मैं कर रहा है अपने mobile में लेगिन वहां पर हो रहा है software बहुत ही अच्छा चीज समझ गें आप घर बैठे कहीं से भी किसी भी काम को कर सकते हैं अगर आप ओफिस में है तो घर का काम आफिस में कर सकते हैं अगर अपने computer, real app या फिर mobile से कुछ काम करना होता है ठीक है तो उमीद करता हूं यह video आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको यह video अच्छी होती है तो आज के लिए कसी इतना ही मिलते हैं में अबने के लिए वीडियो में तक तक के लिए धन्यवाद जै स्रीकृष्णा